तो गाइस ऐसा है कि 60,000 और 50,000 के बीच का रेंज ऐसा है कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होता है। अगर एंड्रॉइड्स में देखें तो यहाँ पे सबसे बेस्ट एंड्रॉयड में से फ़ोन जो है वो है Samsung S24 FE जो अभी के टाइम में मिलता है। वहीं अगर एप्पल में बात करेंगे तो एप्पल का iPhone 15 इस सेगमेंट में मिलता है। तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि इन दोनों फोन्स में से कैमरा जो है किसका बेस्ट है। तो फाइनली ये वीडियो हम लोग लेके आए हैं और देखते हैं कि भाई आज कैमरास के मामले में दोनों फोन में गर्दा कौन उड़ाता है। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग डिस्प्ले से। तो डिस्प्ले के मामले में यहाँ पे हम एक चीज़ बताना प्रीफर करेंगे कि बहुत लोग बोलते हैं कि भाई एप्पल का जो डिस्प्ले है 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले है वो काफ़ी स्मूथ काम करता है। तो हम लोगों ने स्लो मोशन में ये शूट किया था कि 120 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज में क्या मेजर जो डिफरेंस है वो आता है। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि 120 हर्ट्ज जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है स्लो मोशन करने के बाद भी, और 60 हर्ट्ज में काफ़ी ज़्यादा लैग आपको क्लियरली दिखेगा। तो पहले चीज़ ये बता दें कि डिस्प्ले में आउटडोर विजिबिलिटी में इन सब चीज़ों में आपके लिए Samsung S24 FE कहीं ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। अगर आपको मल्टीमीडिया पर्पज से फोन लेना है या फिर ये सब चीज़ें करनी है तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे S24 FE बेहतर है। बैटरीज का बात करेंगे तो 4700 मिलियम का बैटरी आपको मिलता है सैमसंग में और 3349 mAh का बैटरी मिलता है एप्पल में। दोनों में ही बैटरी जो ऑलमोस्ट सिमिलर जैसा है। एप्पल का बैटरी भले ही छोटा है लेकिन डिस्प्ले भी छोटा है, तो इसकी वजह से बैटरी कंजम्पशन जो है कम होता है। तो कहीं ना कहीं हमको दोनों ही फोन में सिमिलर जैसा ही बैटरी बैकअप मिला है। 4 से 5 घंटा हेवी यूजेस करने के बाद स्क्रीन ऑन टाइम मिलता है दोनों ही फोन्स में, बहुत मेजर डिफरेंस नहीं मिलेगा। चार्जिंग का बात करेंगे तो 25 वाट आपको चार्जिंग सपोर्ट करता है सैमसंग और 20 वाट जो है वो एप्पल करता है। जो हम लोग को एक सबसे बड़ा एडवांटेज मिल जाता है अभी के टाइम में सैमसंग में वो है उसका ए आई। ए आई के मामले में सैमसंग जो है सबसे पहले लेके आया था फोन्स में और कहीं ज्यादा नेक्स्ट लेवल पे लेके चला गया इसको। जनरेटिव ए आई हो या फिर ऑब्जेक्ट इरेजर टूल हो जिसमें आपको किसी को रिमूव करना है, ए आई के थ्रू काफी मस्त तरीके से काम करता है। ए आई पोर्ट्रेट स्टूडियो है जिसमें आप खुद को और अलग लेवल पे क्रिएट कर सकते हो। इंस्टेंट स्लो मोशन मिल जाता है जिसमें आप किसी भी वीडियो को आप स्लो मोशन के थ्रू देख सकते हो, इवन उसको सेव भी कर सकते हो। सर्किल टू सर्च जो कि मेरा फेवरेट फीचर है, जो कि हम कभी भी इंटरनेट पे या फिर कहीं पे भी कुछ भी देखते हैं तो सीधा टैप करते हैं और सर्च कर लेते हैं कि भाई ये प्रोडक्ट है कहाँ, कहाँ से आप परचेज कर सकते हो। और सैमसंग का डेस्क मोड वो भी हमारा one of the favourite feature है। जब हम मॉनिटर में यूज करना होता है तो हम आराम से टाइप सी से इसको कनेक्ट करते हैं और भाई मस्त से अपने मॉनिटर पे पूरा पीसी लाइक एक्सपीरियंस वहां पे करते हैं। एप्पल में जो आपको एक एडवांटेज मिलेगा वो है उसका dynamic island. I don't know कितने लोग यूज करते हैं कितने लोग नहीं, लेकिन हाँ वो भी काफी यूनिक सा चीज है जिसमें आप डायनेमिक आइलैंड के थ्रू काफी कुछ कस्टमाइज कर सकते हो। प्रोसेसर का बात करेंगे तो सैमसंग में मिलता है 2400E Exynos का UFS 4.0 storage मिलता है जो कि कहीं ना कहीं ज्यादा फास्टर स्टोरेज वगैरह है। एप्पल में A16 bionic chip मिलता है। ओवरऑल बोले तो दोनों ही फोन परफॉर्मेंस के मामले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं करने वाला है। आप गेमिंग वगैरह के लिए दोनों ही फोन प्रीफर कर सकते हो, मस्त वाला गेमिंग दोनों में कर सकते हो। एवरीडे लाइफ में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। हीटिंग वगैरह का जहां तक बात हुआ तो दोनों ही फोन थोड़ा थोड़ा हीट होगा, आप आउटडोर में धूप वगैरह में कैमरास वगैरह यूज करोगे तो, लेकिन ओवरऑल किसी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। तो भाई बात करते हैं कैमरास का कि कैमरास के मामले में आपके लिए बेहतर फीचर कौन देता है, बेहतर कैमरास कौन देता है। वैसे सैमसंग में आपको बता दें कि दो चीजें हैं सैमसंग का जो पर्सनली एज अ फोटोग्राफर हम हमेशा यूज करते हैं, वो है सैमसंग का प्रो फोटो मोड जिसमें हम सारा कंट्रोल्स वगैरह कर सकते हैं, एंड प्रो वीडियो मोड जिसमें हम सारा वीडियो का कंट्रोल कर सकते हैं मैनुअली। आपको अगर एप्पल में ये चीज करना है तो बाय डिफॉल्ट ये कोई भी ऐसा कुछ फीचर मिलता नहीं है, लेकिन आप डाउनलोड कर सकते हो रोड कैप्चर ऐप के थ्रू, आप वहां पे डुअल व्यू मोड और कुछ कुछ कस्टमाइज कर सकते हो। और ब्लैक मैजिक का कैमरा ऐप है, उसके थ्रू आप जो है मैनुअल कंट्रोल्स कर सकते हो। यहाँ पे प्राइमरी कैमरा का बात करेंगे तो सैमसंग में मिलता है 50 मेगापिक्सल का primary camera F one point eight aperture के साथ। ये सैमसंग का खुद का सेंसर है और, और ये सेंसर साइज जो है one by one point five seven inch का आता है। अगर एप्पल का बात करेंगे तो ये 48 मेगापिक्सल का सोनी का सेंसर देता है। यहाँ पे लार्जर अपर्चर आपको देखने को मिलेगा एफ वन पॉइंट सिक्स का, जो कि कहीं ना कहीं लो लाइट कैपेबिलिटी को थोड़ा बेहतर बनाता है। लेकिन ये तो भाई हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर वाइज दोनों ही फोन जो है टॉप नॉच है। तो यहाँ पे देखेंगे कि भाई सॉफ्टवेयर में काम कौन बेहतर किया है।
तो अगर कलर्स का बात करेंगे तो सैमसंग वार्मर टोन देता है और आईफोन थोड़ा सा कूल टोन देता है डे टाइम वाले फोटोज़ में। वैसे कलर्स का आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसा फोटोज़ पसंद है। नॉर्मल सिचुएशन में तो ऐसा लगेगा कि दोनों ही फ़ोन एकदम शार्पनेस डिटेलिंग में क्रॉप करने पे लगभग सिमिलर जैसा ही काम कर रहे हैं। लेकिन अगर आप अगेंस्ट the light वाले जैसे इस सिचुएशन में जाओगे तो शैडोज वाले पार्ट में आपको दिखेगा कि सैमसंग थोड़ा सा बेहतर शार्पनेस डिटेलिंग को हैंडल कर पा रहा है। मैक्सिमम जगहों पे ये चीज़ हम लोगों ने नोटिस किया। और अगर आप ह्यूमन सब्जेक्ट का फोटोज़ वगैरह क्लिक करते हो तो यहाँ पे दोनों ही फ़ोन जो है बढ़िया काम करते हैं, कोई भी ऐसा मेजर कंसर्न वाला चीज़ नहीं दिखा। ओवरऑल बोले तो लो लाइट में जाने के बाद थोड़ा सा कलर्स वगैरह ये सब चीज़ें जो है वो चेंज होती हैं। लेकिन शार्पनेस डिटेलिंग में अगर बोलेंगे तो यहाँ पे दोनों ही फ़ोन बढ़िया काम करते हैं। कभी कभी ऐसा फील होता है कि ओवर शार्प करने के चक्कर में, नॉइस रिडक्शन के चक्कर में एप्पल जो अपना डिटेल्स जो है वो ख़त्म कर ले रहा है। लेकिन मैक्सिमम जगहों पर आपको बढ़िया ही फोटोज़ मिलेगा। लेकिन एक्सट्रीम डार्क में अगेन जाने के बाद फिर यहाँ पे सैमसंग जो है कम कलर नॉइज़ वगैरह ये सब देगा और एप्पल में थोड़ा सा नॉइज़ लेवल ज़्यादा रहता है। फ्लैश के साथ अगर आप फोटोज़ लेते हो तो सैमसंग जो है थोड़ा फ्लैट प्रोफाइल में रखता है और आईफोन जो है ब्राइटर फोटोज़ देता है।
अल्ट्रा वाइड का बात करें तो सैमसंग में 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है f2.2 aperture के साथ, वहीं एप्पल में 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है f2.4 aperture के साथ।
तो अल्ट्रा वाइड में एप्पल को आपको एक एडवांटेज मिल जाता है, वो है कि वाइडर व्यू ज़्यादा है और शार्पनेस डिटेलिंग जो है थोड़ा सा बेहतर फील हुआ है। लेकिन ये ओवर शार्प कभी कभी कर देता है फोटोज़ को शार्प करने के चक्कर में। लेकिन अगेंस्ट the light जैसे ही जाते हो तो यहाँ पे आपको डिटेलिंग वगैरह नॉइज़ लेवल्स जो है वो कहीं बेहतर हैंडल करता है सैमसंग। मैक्सिमम जगहों पर ये चीज़ नोटिस करने को मिला। ह्यूमन सब्जेक्ट में दोनों ही फ़ोन जो है बढ़िया से काम करते हैं। शैडोज़ को मैक्सिमम जगहों पे हमको सैमसंग ही हैंडल करता हुआ ज़्यादा बेहतर दिखा है डे टाइम में। और अगर आप लो लाइट में जाते हो तो यहाँ पे क्या होता है कि सैमसंग लंबा शटर ले पाता है, जिसकी वजह से शार्पनेस डिटेलिंग यहाँ पे थोड़ा सा बेहतर आता है। तो इन सब चीज़ों में बोलेंगे कि मैक्सिमम जगहों पे यहाँ पे अल्ट्रा वाइड में फोटोज़ में आपको सैमसंग जो बेहतर काम करेगा, स्पेशली लो लाइट वाले जितने भी फोटोज़ थे वैसे जगहों पे सैमसंग कहीं ज़्यादा बेहतर काम करता है।
एक जो सैमसंग में एडवांटेज मिल जाता है वो है तीसरा लेंस का। यहाँ पे टेलीफोटो लेंस मिल जाता है 8 मेगापिक्सल का f2.4 aperture के साथ, OIS भी मिल जाएगा इसमें। तो कहीं ना कहीं हम लोग को जूमिंग में ये सब चीज़ों में ज़्यादा बेहतर रिजल्ट जो है देखने को मिल सकता है। टेलीफोटो लेंस का एडवांटेज होता है आप पोर्ट्रेट मोड में भी फोटोज वगैरह ले सकते हो, बेहतर जूम वगैरह कर सकते हो। ये आपको एप्पल में यहाँ पे तो नहीं है। वैसे टेलीफोटो में अगर बात करेंगे तो थ्री एक्स पे आप जितना भी शॉट्स लोगे, ओवरऑल हम यही बोलेंगे कि भाई यहाँ पे ज़्यादा शार्प और डिटेल फोटोज जो है क्लियरली आप देख सकते हो कि सैमसंग में है, क्योंकि भाई एक एडवांटेज मिल जाता है। और सैमसंग का टेलीफोटो लेंस होने की वजह से क्या होता है कि आप ऑप्टिकली जब जूम करते हो तो ज़्यादा अच्छा क्वालिटी और सब कुछ मिलता है, डायरेक्ट टॉगल भी मिल जाता है, तो आप उसको आराम से यूज कर सकते हो। जूम पे अगर बात करेंगे तो जूम का हम लोग का सैमसंग का मैक्सिमम जो जूम लेवल है वो थर्टी एक्स का जूम लेवल है, एप्पल का टेन एक्स का है। और स्टेबिलिटी आप देख सकते हैं क्लियरली भाई इस जगह पे भाई सैमसंग ने काफी वेल ऑप्टिमाइज मतलब कर लिया है खुद को। काफी ज्यादा जूम होने के बाद भी, चेक करने के बाद भी फोन जो है थर्टी एक्स पे होने के बाद भी एप्पल से ज्यादा स्टेबलाइज फील हो रहा था। तो कहीं ना कहीं बोलेंगे सैमसंग अपने जूम लेवल को काफी ऊपर तक लेके जा चुका है।
तो जितने भी फोटोज़ हम लोगों ने टेन एक्स पे क्लिक किया था, यहाँ पे 99.99% जगहों पे, मतलब 100% जगहों पे आप कह सकते हो कि सैमसंग जो है बेहतर काम करता है, शार्पनेस हो, डिटेलिंग हो, खासकर लो लाइट वाले फोटोज़ में। लो लाइट में क्लियरली मतलब आप देख सकते हो कि शार्पनेस कहीं ज़्यादा बेहतर है। तो ये टेलीफोटो का एडवांटेज जो है वो सैमसंग को कहीं ना कहीं मिल रहा है। वैसे तो सैमसंग में आप थर्टी एक्स तक फोटोज़ ले सकते हो।
वहीं अगर पोर्ट्रेट मोड का बात करेंगे तो सैमसंग में मिलता है वन एक्स जो कि ऑप्टिकल है, टू एक्स डिजिटल है, थ्री एक्स अगेन ऑप्टिकल है। एप्पल में आप जाओगे तो वन एक्स मिलेगा ऑप्टिकल, टू एक्स जो है वो डिजिटल मिलता है। यहाँ पे कोई थ्री एक्स वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलता है।
तो पोर्ट्रेट मोड में अगर कलर्स का बात करें तो सैमसंग थोड़ा सा वाइब्रेंट कलर देता है, सोशल मीडिया रेडी देता है, और आईफोन थोड़ा सा ट्राई करता है कि नेचुरल फोटोज़ को रखने का। वैसे कलर्स के मामले में सैमसंग थोड़ा सा बेहतर लगा क्योंकि जीन्स वगैरह का कलर थोड़ा नेचुरल था। ऐसे जगहों पे देखोगे तो मतलब मैक्सिमम जगहों पे आपको नॉइज़ वगैरह जो है वो आईफोन में आपको दिख जाएगा। सैमसंग में लो लाइट का जो फोटोज़ था वो कहीं कहीं ज़्यादा बेहतर आ, काम किया हुआ था। तो ये बोल सकते हैं कि यहाँ पे सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट जगहों पे वन एक्स पोर्ट्रेट में अगर आप फोटोज़ लेते हो तो सैमसंग बढ़िया काम करेगा। इवन फ्लैश के साथ भी दोनों फ़ोन काफ़ी अच्छा काम करता है। वैसे तो दोनों ही फ़ोन में आपको टू एक्स डिजिटली मिल जाता है, तो बेटर है कि आप वन एक्स पे ही फोटोज़ ले सकते हो। टू एक्स जो है डिजिटली अगर आपको फोटोज़ वगैरह लेना है तो डे टाइम में ही यूज़ करो। लो लाइट में दोनों ही फ़ोन जो है कोई ओवर शार्प कर देता है तो किसी का नॉइस रिडक्शन जो है बहुत हार्शली काम करता है। और सैमसंग का एक और एडवांटेज है कि थ्री एक्स जो लेंस है उसका, उससे भी आप पोर्ट्रेट शॉट्स ले सकते हो। ये फीचर आपको मतलब आईफोन में है ही नहीं इस जगह पे, क्योंकि भाई उसमें टेलीफोटो लेंस ही नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है जिसको दूर से शॉट्स वगैरह लेना है तो।
तो अगर फ्रंट कैमरा का बात करें तो यहाँ पे 10 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है सैमसंग में f2.4 aperture के साथ। वहीं हम लोग को एप्पल में मिल जाता है 12 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा f1.9 aperture के साथ, जो कि काफी बड़ा लार्ज अपर्चर है अगर सैमसंग से कंपेयर कर तो।
तो फ्रंट कैमरा का बात करें तो यहाँ पे एप्पल जो है डे टाइम में ज़्यादा शार्प और डिटेल फोटोज़ दे पा रहा है, और सैमसंग जो थोड़ा बूस्टेड मतलब कि सॉफ्ट करके दे दे रहा था फोटो, जिसको फेस चिकना विकना थोड़ा चाहिए उनको सैमसंग अच्छा लगेगा। नेचुरल फोटोज़ के लिए एप्पल यहाँ पे ज़्यादा बेहतर था, लेकिन लो लाइट में हम लोग जैसे ही जाते हैं यहाँ पे मैक्सिमम जगहों पे शार्पनेस डिटेलिंग जो है वो सैमसंग का बेहतर होता चला गया, खासकर एक्सट्रीम डार्क वाले सिचुएशन में। इवन जो डिस्प्ले फ्लैश था उसमें भी सैमसंग जो है बेहतर काम किया था एप्पल से। तो डे टाइम में एप्पल और लो लाइट में सैमसंग। वहीं पोर्ट्रेट मोड का बात करेंगे फ्रंट का, तो यहाँ पे एप्पल जो है वाइडर व्यू थोड़ा सा कम रखता है और सैमसंग जो है थोड़ा अगेन बोलेंगे थोड़ा सॉफ्ट करके देता है। वैसा फोटोज पसंद है तो आप देख सकते हो। यहाँ पे देखो पीछे वाला आदमी को सैमसंग ने मैनेज कर पाया और एप्पल जो है यहाँ पे मैनेज नहीं कर पाया। मतलब मल्टीपल लोगों में ज़्यादा बेहतर सैमसंग पोर्ट्रेट मोड ले पाता है। और लो लाइट में अगेन बोलेंगे कि यहाँ पे सैमसंग जो है बेहतर काम करता है, किसी भी सिचुएशन में हो, चाहे वो डिस्प्ले फ्लैश वगैरह यूज़ करना हो या फिर कैसा भी फोटोज़ हो।
अगर वीडियोस में जाओगे तो यहाँ पे दोनों में ही अलग अलग एडवांटेजेस हैं। जैसे कि सैमसंग में आपको अल्ट्रा वाइड 4K 60 FPS नहीं रिकॉर्ड कर सकता है, टेलीफोटो नहीं रिकॉर्ड कर सकता है, लेकिन आपको 4K 120 FPS primary camera record कर सकता है, जो कि एप्पल आपका नहीं कर सकता है। इवन 8K videos आप सैमसंग से शूट कर सकते हो, जो कि आपको एप्पल नहीं अभी कर सकता है। 4K 60 FPS अगर आपको रिकॉर्ड करना है सारे कैमराज में तो आपको अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन जो है वो एप्पल में मिल जाता है।
तो अगर 4K thirty F का बात करें, क्योंकि इस जगह पे सभी फ़ोन जो है स्विचिंग वगैरह सपोर्ट करते हैं, कलर्स तो आपके ऊपर हम छोड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर देखोगे डिटेल्स के मामले में तो यहाँ पे सैमसंग जो है ज़्यादा बेहतर डिटेलिंग वगैरह कैप्चर करता है। और वहीं अल्ट्रा वाइड पे अगर आप जाते हो तो यहाँ पे स्विचिंग आईफोन का ज़्यादा स्मूथ है और सैमसंग का फास्ट है, मतलब इस तरीके का सिचुएशन है। ओवरऑल बोले कलर्स के मामले में तो सैमसंग जीन्स का कलर ज़्यादा अच्छे से मेंटेन किया है कहीं ना कहीं एप्पल के कंपेरिजन। टेलीफोटो जूम, ये एक एडवांटेज है सैमसंग का कि भाई यहाँ पे आप टेलीफोटो जूम में आप अच्छा शॉट्स निकाल सकते हो। नॉइज़ लेवल थोड़ा सा सैमसंग में ज़्यादा है, लेकिन नॉइज़ रिडक्शन जो है वो एप्पल एग्रेसिवली कर रहा है, जिसकी वजह से थोड़ा सॉफ्ट हो जा रहा है वीडियो वगैरह। तो कहीं ना कहीं बोल सकते हैं कि वीडियोस में डे टाइम में भी अभी के टाइम में अच्छा वीडियो निकल के आ जाएगा आपका सैमसंग से। और एक जो चीज़ है एप्पल का कि फ्लेयर्स, अगर आपको फ्लेयर्स वगैरह अवॉइड करना है तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो एप्पल में कितना ज़्यादा फ्लेयर्स आता है, ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट बन जाता है। और साथ में डिटेलिंग में अगेन बोलेंगे लो लाइट में आपको थोड़ा सा ऐसे सिचुएशन में अगर आप लेते हो तो यहाँ पे क्लियरली आपको ज़्यादा विजिबल जो है सैमसंग दिखेगा। नॉइज़ लेवल से एप्पल में कम है, लेकिन ब्राइटर वीडियो जो है वो सैमसंग का कहीं ना कहीं ज़्यादा है और शार्पनेस भी ज़्यादा है। ये बोल सकते हैं कि आपको शार्पनेस डिटेलिंग वगैरह चाहिए तो यहाँ पे लो लाइट में भी आपको ज़्यादा शार्प और डिटेल वीडियो जो है सैमसंग में मिलता है। वहीं अगर अल्ट्रा वाइड पे जाइएगा लो लाइट में तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि भाई एप्पल थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर कलर्स को मैनेज कर पा रहा है, लेकिन ब्राइटर वीडियोस जो है वो आपको सैमसंग में मिलता है लो लाइट में। और अगर आप एक्सट्रीम डार्क में जाते हो तो यहाँ पे देखो क्लियरली सैमसंग जो है ज़्यादा ब्राइट वीडियोस दे पा रहा है, ए आई वगैरह है तो इसकी वजह से थोड़ा सा एडवांटेज मिल जाता है कि आप लो लाइट में एक्सट्रीम डार्क वाले सिचुएशन में ज़्यादा बेहतर वीडियोज़ वगैरह निकाल सकते हो प्राइमरी कैमरा में। और अगर आप आर्टिफिशियल लाइट्स वगैरह का यूज़ करोगे देखोगे तो यहाँ पर भी हैंडलिंग जो है दोनों फ़ोन का काफ़ी अच्छे तरीके से है। लेकिन अल्ट्रा वाइड पर जाने के बाद हमको एक चीज़ फील हुआ कि एप्पल जो है वो क्या कर रहा था, एक्सपोजर हैंडलिंग थोड़ा सा बेहतर रख रहा था कंपेयर टू सैमसंग अगर ब्राइटर एरियाज में आप देखोगे तो। लेकिन अगर आप फिर जूम वगैरह करते हो, जूम वगैरह का शॉट्स आपको चाहिए तो यहाँ पे क्लियरली भाई सैमसंग जो है ज़्यादा शार्प और डिटेल वीडियो दे पाता है लो लाइट वाले सिचुएशन में भी। मतलब कि आप बोल सकते हो कि अगेंस्ट द लाइट छोड़ के मैक्सिमम जितने भी जगहों पे है सैमसंग का वीडियोस जो है वो मैक्सिमम जगहों पे आपको बेहतर परफॉर्म करता हुआ दिखा। वैसे तो आप दोनों ही फ़ोन में 4K 30 F S पे पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। दोनों ही फ़ोन अपना कलर साइंस रखता है। सैमसंग जो है थोड़ा कॉन्ट्रास्टी वीडियो रखता है और एप्पल जो है थोड़ा सा नेचुरल साइड में रखने की कोशिश करता है। तो भाई यहाँ पे 4K 120 FPS मिल जाता है सैमसंग में, जिसकी वजह से शार्पनेस डिटेलिंग जो है कहीं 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 ज़्यादा बेहतर है compare to Apple primary camera में। और कहीं ना कहीं ये बोल सकते हैं कि 4K जो वीडियोस शूट वगैरह करते हैं उनको अगर स्लो मोशन में वीडियोस वगैरह लेना है या फिर हाई फ्रेम रेट में वीडियोस लेना तो ये बहुत बड़ा ऑप्शन मिल जाता है। एप्पल में एडवांटेज ये है स्लो मोशन में कि आप अल्ट्रा वाइड पे भी स्लो मोशन जो है रिकॉर्ड कर सकते हो।
तो गाइस दोनों फ़ोन में आप 4K sixty F S front camera से रिकॉर्ड कर सकते हो और ये क्वालिटी कुछ इस तरीके से है। डेफिनेटली बोलेंगे कि दोनों ही फ़ोन काफ़ी तगड़ा काम करता है और यहाँ पे दोनों ही फ़ोन में आप पॉज करने का फीचर आ चुका है, लेकिन सैमसंग में एक एडिशनल फीचर है कि रिकॉर्डिंग के बीच में आप फ्रंट से रियर हो सकते हो, फिर अगेन रियर से फ्रंट आ सकते हो बिना इस वीडियो के स्टॉप किए हुए। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है। क्वालिटी के मामले में, शार्पनेस के मामले में दोनों ही फ़ोन काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर जैसा फ्रंट कैमरा में।
और गाइज यहाँ पे डुअल व्यू मोड अगर आपको चाहिए, जिसमें कि आपको फ्रंट और रियर कैमरा जो है वो आपको ऑन करना है, एक साथ ब्लॉगिंग वगैरह करना है, तो ये फीचर सिर्फ सैमसंग मिलता है। यहाँ पे आप कस्टमाइज भी इसको कर सकते हो, बड़ा छोटा करना है किसी भी डिस्प्ले में तो वो भी कर सकते हो। एंड एप्पल में आपको थर्ड पार्टी ऐप्स आते हैं, but again third party apps आते हैं, तो ये फीचर सैमसंग में इनबिल्ट मिलता है आपको। अभी आप देख रहे हो फ्रंट कैमरा लो लाइट में, यहाँ पे डिस्प्ले में तो डेफिनेटली एप्पल जो है ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले दिखा रहा है, और सैमसंग जो है कलर्स वगैरह जो है थोड़ा सा स्काई का देखोगे अगर तो हल्का सा पर्पल कर दे रहा है, बट सही है, वैसा कुछ मेजर हम नहीं बोलेंगे कंप्लेन वगैरह। दोनों का ही अपना अपना कलर साइंस है, पसंद कभी किसी को सैमसंग आता है, किसी को आईफोन का कलर्स आता है, लेकिन हाँ ये चीज़ है कि थोड़ा सा यहाँ पे लो लाइट में हमको एप्पल का जो वीडियो क्वालिटी है वो अच्छा लग रहा है।
अगर ओवरऑल सारा चीज़ देखने के बाद बोला जाए तो यहाँ पे डिस्प्ले के मामले में हो या फिर और भी इन सब चीज़ों के मामले में हो, सैमसंग बेहतर काम करता है। इवन जो कैमरास के मामले में आज के टाइम में अगर बात करेंगे तो काफ़ी सारी ऐसे चीज़ें हो चुकी हैं कि सैमसंग जो है एप्पल से बेहतर काम कर रहा है। इवन वीडियोज़ के मामले में, वीडियोज़ के मामले में बोला जाता है कि एप्पल जो है क्लियरली जो है हर मामले में बेहतर है। अभी भी बोलेंगे एप्पल का डायनेमिक रेंज वीडियो में थोड़ा बेहतर है, कहीं ना कहीं अगेंस्ट the light बेहतर काम करता है, लेकिन overall sharpness, detailing, low light सब कुछ मिला दिया जाए तो यहाँ पे सैमसंग में आपको बिल्कुल भी कहीं से भी फर्क नहीं दिखाएगा, ज्यादा बेहतर ही काम करता हुआ दिखेगा। इवन फोटोज के मामले में, जूम के मामले में डेफिनेटली सैमसंग जो है बेहतर काम करता है। तो कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं कि 60-70% ऐसी जगह है जहां पे एप्पल से बेहतर सैमसंग काम करता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि भाई सैमसंग ने गर्दा उड़ा दिया। आप भी गर्दा उड़ाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।